आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, तो हमारे पास क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या विस्फोट का मुख्य कारण है। ठीक है, बहुविकल्पी प्रश्न है, इसके लिए हमें चार विकल्प दिए हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जनसंख्या विस्फोट की। तो देखिए, जनसंख्या विस्फोट का मतलब होता है जनसंख्या वृद्धि दर में क्या, जनसंख्या वृद्धि दर में अचानक से बढ़ोतरी आने लगती है, इसी को हम कहते हैं जनसंख्या विस्फोट, यानी जनसंख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगती है। ठीक है, अब देख लेते हैं अपने विकल्पों को और पता करते हैं कि कौन सा सही उत्तर है। तो पहला है मौसम। तो हमें ये बताना है कि क्या मौसम की वजह से भारत में जनसंख्या विस्फोट हुआ है या फिर ये इसका मुख्य कारण है। तो देखिए, बात करें अगर हम मौसम की, तो जो भारत है, ठीक है, भारत एक उष्णकटिबंधीय देश है। कौन सा है? उष्णकटिबंधीय, यानी कि ट्रॉपिकल कंट्री है, यानी कि यहाँ पर गर्मी ज़्यादा पड़ती है, ज़्यादातर हिस्सों में गर्मी ज़्यादा पड़ती है। ठीक है, तो देखिए, ज़्यादा गर्मी पड़ने की वजह से वजह से यहाँ पर क्या होता है कि यौनारंभ जो होता है, लड़के व लड़कियों में यौनारंभ जल्दी आ जाता है। ठीक है, क्या होता है? जल्दी होता है। किसकी अपेक्षा? समशीतोष्ण देश की अपेक्षा, या फिर हम कह लें टेम्परेट कंट्रीज के अपेक्षा। ठीक है, तो देखिए, जब यौनारंभ जल्दी आ जाएगा तो जल्दी शादी हो जाती है और संतान उत्पत्ति भी जल्दी हो जाती है, तो ये भी एक जनसंख्या वृद्धि का कारण है। ठीक है, दूसरा विकल्प है सीमित शिक्षा। तो भारत में अब भी शिक्षा के अभाव में, ठीक है, किसके, कई जगहों पर शिक्षा के अभाव में, सीमित शिक्षा के वजह से जनसंख्या वृद्धि से होने वाले नुकसान के बारे में उन्हें नहीं पता है यहाँ के लोगों को, जिनको ये शिक्षा नहीं मिल पाती है कि जनसंख्या अगर बढ़ेगी, जनसंख्या वृद्धि होगी तो इसका क्या दुष्प्रभाव है। तो इसलिए ये भी एक कारण है सीमित शिक्षा का मिलना भी। तीसरा है जन्म दर में बढ़ोतरी। तो देखिए, भारत में चौंतीस बच्चे प्रति मिनट जन्म लेते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें चौंतीस बच्चे प्रति मिनट जो है जन्म लेते हैं, और अगर हम बात करें मरने वालों की संख्या प्रति मिनट कितनी है तो वो है दस। तो यहाँ पर आपको काफ़ी डिफरेंस दिख रहा होगा कि चौंतीस जन्म ले रहे हैं और कितने व्यक्ति मर रहे हैं या कितनी मृत्यु हो रही है, तो दस जो है मृत्यु हो रही है। तो ये भी एक मुख्य कारण है जनसंख्या विस्फोट का भारत में। ठीक है, क्योंकि जब जन्म ज़्यादा लेंगे और मरेंगे कम या मृत्यु कम होगी तो इससे क्या होगा, जनसंख्या बढ़ेगी, ठीक है। और चौथा विकल्प है उपरोक्त सभी। तो जैसे कि हमने पढ़ा अभी कि मौसम, सीमित शिक्षा और जन्म दर में बढ़ोतरी, ये तीनों ही कारण है जनसंख्या विस्फोट के भारत में, इसलिए हमारा चौथा विकल्प सही हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।